नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे निराला के काव्य में छायावादी चेतना। निराला जी जो थे वो छायावाद के प्रमुख चार स्तंभों में से एक कवि थे। इनके काव्य में छायावादी काव्य की जो चेतना है वो मुखर होकर उभरती है। इनके काव्य में छायावादी काव्य की लगभग सभी प्रवृत्तियाँ में मौजूद हैं। आज के इस वीडियो में हम यही पढ़ेंगे कि इनके काव्य में छायावादी चेतना किस हद तक मौजूद है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं निराला के काव्य में छायावादी चेतना। छायावादी काव्य एक सुदृढ़ वैचारिक पृष्ठभूमि है। क्या है? सुदृढ़ वैचारिक पृष्ठभूमि, जिसका जन्म जो है वो द्विवेदी युगीन काव्य की प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था। जो छायावादी कविता है दोस्तों, उसका जन्म हुआ था द्विवेदी युगीन काव्य की जो प्रवृत्तियां थी उनके विरोध में। इतिवृत्तात्मकता थी द्विवेदी युगीन काव्य में, विषयनिष्ठ थी, वर्णन प्रधान थी, स्थूल थी। इसके विरोध में जो छायावादी काव्य है उसका जन्म हुआ। छायावादी काव्य में इतिवृत्तात्मकता, विषयनिष्ठ, वर्णन प्रधान और स्थूलता की बजाय क्या था? व्यक्तिनिष्ठ था, कल्पना प्रधानता एवं सूक्ष्मता थी। छायावादी कवियों की दृष्टि अंतर्मुखी थी। जो छायावादी कवि थे उन्होंने अपने निजी सुख दुख को अपने काव्य का विषय बनाया था, अपने काव्य का में अपने निजी सुख दुखों को व्यक्त किया था। छायावाद शब्द धीरे धीरे उन कविताओं के लिए रूढ़ हो गया था जिनमें मानव और प्रकृति के सूक्ष्म सौंदर्य में आध्यात्मिक छाया का भान होता था। मतलब इसमें एक रहस्यमयी भावना आ जाती है जिनमें प्रकृति में या मानव में सूक्ष्म सौंदर्य में आध्यात्मिक छाया की प्रतीत होती थी तो वहाँ पर छायावाद मान लिया जाता था। वेदना की रहस्यमयी अनुभूति की लाक्षणिक एवं प्रतीकात्मक शैली में अभिव्यंजना की जाती है छायावादी काव्य में। छायावाद के चार स्तंभों में निराला जी का महत्वपूर्ण स्थान है। उनके काव्य में छायावादी तत्वों की भरमार है। अब क्योंकि छायावाद के प्रमुख कवियों में महत्वपूर्ण स्थान क्यों है? क्योंकि इनके काव्य में छायावादी तत्वों की भरमार है। उनके काव्य में भावना और शिल्प दोनों ही दृष्टियों से छायावादी काव्य की अनेक प्रवृत्तियां दृष्टिगोचर होती हैं। चलिए देखते हैं कौन कौन सी प्रवृत्तियां निराला जी के काव्य में मिलती हैं। पहली प्रवृत्ति, छायावाद के समान सौंदर्य चित्रण एवं प्रणय भावना का चित्रण निराला जी के काव्य में मिलता है। सौंदर्य चित्रण, प्रणय भावना, इनका बड़ा ही सुंदर चित्रण इनके काव्य में मिलता है। इनकी जो प्रणय भावना है वो वासात्मक नहीं है बल्कि बड़ी ही आत्मीय है, और पावन है। इन्होंने जो सौंदर्य चित्रण किया है वो अपनी बेटी सरोज के सौंदर्य का चित्रण किया है। देखिए, धीरे धीरे फिर बड़ा चरण, बाल्य की केलियों का प्रांगण, कर पार कुंज तारुण्य सुघर, आई लावण्य भार थर थर, कापा कोमलता पर सस्वर, जो माल कोश न वीणा पर। इनका जो सौंदर्य चित्रण है, जो प्रणय भावना है, उनमें कहीं पर भी स्थूलता नहीं है, बल्कि सूक्ष्मता है। बड़ा ही सुंदर चित्रण इन्होंने अपनी बिटिया के सौंदर्य का किया है। निराला का सौंदर्य चित्रण एवं प्रेम भावना स्थूल न होकर सूक्ष्म है। इनके प्रणय के चित्र स्थूलता से बहुत दूर हैं। उपर्युक्त पंक्तियों में अपनी पुत्री सरोज के सौंदर्य का चित्रण सूक्ष्म रूप से इन्होंने किया है। अगली विशेषता है कि इनके काव्य में छायावाद की तरह राष्ट्र प्रेम की भावना मिलती है। छायावादी कवियों ने भी राष्ट्र प्रेम की चित्रण किया है। छायावाद की विशेषता है राष्ट्र प्रेम। तो निराला जो है वो चार स्तंभों में से एक है, तो इनके काव्य में भी राष्ट्र प्रेम की भावना मिलना स्वाभाविक है। छायावाद के समय स्वतंत्रता आंदोलन चल रहे थे। अब स्वतंत्रता आंदोलन चल रहे थे तो हमें क्या करना था? अंग्रेज़ों से युद्ध करना था, लड़ाई करनी थी। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए? अपनी शक्ति का संचय करना चाहिए। तो इन्होंने अपने देशवासियों को इशारों में संकेत देकर अपने पौराणिक प्रसंगों को उठाकर, जैसे राम की शक्ति पूजा में राम का मुद्दा उठाकर इन्होंने लोगों को क्या संदेश दिया कि हमें अपनी शक्ति का संचय करना चाहिए, तभी हम दुश्मन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। यह कार्य इन्होंने अपनी राम की शक्ति पूजा की जो कविता है उसके द्वारा किया। छायावाद की अन्य विशेषता है व्यक्तिनिष्ठ काव्य रचना। जो छायावादी काव्य है उसमें कवियों ने क्या किया है? अपनी व्यक्तिनिष्ठता को अधिक व्यक्त किया है। तो निराला जी ने भी अपने व्यक्तिगत सुख दुख को छायावादी कवियों की तरह अपने काव्य में विषय बनाया है। आत्मग्लानि, आत्मभर्त्सना उनके काव्य में देखने को मिलते हैं। निराला जी को अपने जीवन में सदैव विरोध का सामना करना पड़ा है। कुछ भी आसानी से इनके जीवन में नहीं हुआ। इन्होंने लिखा है कि धन्य मैं पिता निरर्थक था। अपने आप को वो कह रहे हैं कि मैं पिता निरर्थक था। कहते हैं कि राम की शक्ति पूजा में वे कह रहे हैं कि धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध, धिक साधन जिसका सदा ही किया शोध। अपने जीवन को धक्कार रहे हैं कि इन्होंने अपने जीवन में सदैव दूसरों से क्या मिला है? क्या मिला है दोस्तों? इन्हें सदैव अपने जीवन में दूसरों का विरोध ही मिला है। जीवन में आसानी से कुछ भी नहीं हुआ। अगली विशेषता इनके काव्य की है, छायावाद की एक प्रमुख प्रवृत्ति रहस्यवाद है। क्या है? रहस्यवाद। और यह रहस्यवादी भावना भी निराला जी के काव्य में मिलती है। निराला जी की जो कविता है तुम और मैं कविता, इसमें रहस्यवादी भावना भरी पड़ी है। यह कविता पूरी तरह से रहस्यवादी भावनाओं से ओतप्रोत है। कौन सी कविता? तुम और मैं कविता, नाम याद रखना। निराला अपनी कविता में जीवात्मा और परमात्मा के संबंध की बात करते हैं। वे कहते हैं, तू तुरंग हिमालय श्रृंग और मैं चंचल गति सुर सरिता। अगली विशेषता है कि निराला ने भी छायावादी कवियों की तरह प्रकृति का आलंबन के रूप में चित्रण किया है। इससे पहले छायावाद से पहले जो कवि प्रकृति का आलंबन रूप में चित्रण न होकर उद्दीपन रूप में चित्रण किया जाता था, परंतु निराला ने प्रकृति का आलंबन रूप में चित्रण किया है। दिवस अवसान का समय, मेघ में आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे धीरे। ये उनकी पंक्तियां हैं जो इनके आलंबन, प्रकृति के आलंबन रूप के चित्रण के रूप, उदाहरण के रूप में हम लिख सकते हैं। इसमें प्रकृति का मानवीकरण हुआ है। अगली जो विशेषता है इनकी, देखिए, छंद के क्षेत्र में भी छायावादी कवियों की तरह नए नए प्रयोग इन्होंने किए हैं। छायावादी कविता में क्या था, नए नए प्रयोग किए जाते थे प्रतीकों के क्षेत्र में, छंद के क्षेत्र में। इन्होंने मुक्तक छंद का सर्वप्रथम प्रयोग किया है। किन्होंने? निराला जी ने सर्वप्रथम प्रयोग मुक्तक छंद का किया है। अगली विशेषता है, छायावादी कवियों में प्रमुख स्थान रखने वाले निराला ने बादल राग और तुलसीदास में प्रचुर मात्रा में प्रतीकों का प्रयोग किया है। याद रखिए, इनकी जो रचना है तुलसीदास और बादल राग, इन्होंने इनमें प्रचुर मात्रा में प्रतीकों का प्रयोग किया है। नए नए प्रतीकों को इन्होंने इसमें अपनाया है। अब निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं कि अपनी नई सौंदर्य चेतना, व्यक्तिक भावनाओं की प्रभावशीलता अभिव्यक्ति, इनकी जो व्यक्तिक भावनाएं थी उनकी प्रभावशील अभिव्यक्ति जो इन्होंने की है, नवीन प्रतीकों का प्रयोग इन्होंने किया, नवीन शैली में नवीन प्रयोगों के कारण छायावादी काव्य में निराला का अनन्य स्थान है। मुक्त छंद का प्रयोग करने वाले निराला प्रथम कवि थे। प्रकृति का आलंबन रूप में चित्रण कर निराला ने किया है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।